shinchan और chop तुम दोनों रेडी हो जाओ क्योंकि आज का CHALLENGE काफी ज्यादा खतरनाक होने वाला है। लेकिन यार हमें तो यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ एक पंच लगा हुआ है। यहाँ पर तो एक पंच है shinchan, लेकिन शायद तूने अभी तक देखा नहीं कि ये पंच कितना ज्यादा ऊपर लगा हुआ है। और इतनी ज्यादा ऊंचाई को देख कर तुम लोग को ये तो पता चल गया होगा कि हम लोगों ने करना क्या है। मुझे पता है हम लोगों ने इस वाले पंच को डिस्ट्रॉय करना है यार। इस वाले पंच को डिस्ट्रॉय करना तो तुम लोग भूल जाओ, इस वाले पंच को कोई भी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता है। लेकिन देखना हम लोगों ने ये है कि कौन सा यूनिट यहाँ से नीचे गिर के सर्वाइव करेगा। यहाँ से नीचे गिर के तो कोई भी सर्वाइव नहीं कर सकता यार। एक ऐसा यूनिट है chop जो कि यहाँ से नीचे गिर के सर्वाइव कर सकता है, लेकिन हम लोग को पता नहीं है कि वो कौन सा है। अरे यार हमें तो मुझे पता है अगर तो हम लोगों ने यहाँ पे स्कॉच खड़ा किया तो फिर वो नीचे गिर के नहीं मरेगा। ठीक है, तो फिर हम लोग पहली बारी देते हैं shinchan को और देखते हैं कि उसका यूनिट यहाँ से नीचे गिर के सर्वाइव करता है या फिर नहीं। मुझे तो ये वाला CHALLENGE देख के इंपॉसिबल लग रहा है यार। इंपॉसिबल तो नहीं बोल सकते हैं chop, क्योंकि एक ऐसा यूनिट है जो कि इसको क्लियर कर सकता है। बट अभी देखते हैं कि स्कॉच क्या करता है। मुझे इतना तो पता है कि ये बेचारा यहाँ से नीचे गिरेगा और फिर उसके बाद बचेगा नहीं। लेकिन यार हमें तो ऐसा भी तो हो सकता है कि ये वाला स्कॉच बच जाए। shinchan वो तो अभी हम लोग देख लेंगे यार। गाइस काफी ज्यादा स्पीड से बेचारा जा रहा है नीचे की तरफ और मुझे पता है कि जैसे ही ये नीचे गिरेगा उसके बाद ये बचेगा नहीं। लेकिन मुझे लगता है कि ये वाला स्कॉच बचेगा यार, कभी भी नहीं बचेगा। Chop ये देख बेचारा नीचे गिर गया और इसकी टांगे वांगे टूट गई हैं। CHALLENGE काफी ज्यादा खतरनाक है, तुम लोग को कुछ ना कुछ सोचना होगा। लेकिन अब हम लोग क्या सोच सकते हैं, ये तो बिल्कुल इंपॉसिबल है यार। ठीक है तो फिर chop तू एक काम करके गिव अप कर ले। ऐसे कैसे गिव अप करूं, मेरे पास एक प्लान है यार। shinchan का यूनिट तो यहाँ पे फेल हो गया और chop ये क्या कर रहा है, कॉजरॉक डीमन को उठा के लेकर आ गया यार। गाइस अब अगर स्कॉच यहाँ पे नहीं बचा तो फिर कॉजरॉक डीमन कैसे बचेगा। और मुझे तो लगता है कि ये ग्राउंड से भी बाहर जाने वाला है, काफी ज्यादा स्पीड से नीचे गिरा और बेचारा ये भी मर गया। इतने ज्यादा बुरे तरीके से सारे के सारे यूनिट्स ऊपर से नीचे गिर के मरते जा रहे हैं यार। एक मिनट रुको, अभी मेरी बारी है, मैं तुम लोग को बताता हूँ कि इसको क्लियर किस तरह करना है। काफी ज्यादा प्लान्स है मेरे पास और सोच रहा हूँ कि अभी यहाँ पे रैंथॉन को ट्राई करूँ क्योंकि ये एलियन है और मुझे लगता है कि ये एलियन तो नीचे गिर के नहीं मरेगा। काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं ये वाले एलियंस, बट अभी देखते हैं कि ये बचेगा या फिर नहीं। काफी ज्यादा स्पीड से जा रहा है और ये भी मर गया। और यार हमें तो इसके तो हाथ टूट गए। हाँ shinchan इस बेचारे के हाथ वाथ टूट गए हैं, काफी ज्यादा बुरे तरीके से ये भी डिफीट हो गया है। तो फिर यार हमें तो मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ पे तीन वॉन्टिस को खड़ा करता हूँ। shinchan एक यूनिट हम लोगों ने खड़ा करना है, लेकिन तूने यहाँ पे तीन यूनिट्स को खड़ा कर दिया और तीनों के तीनों गए ग्राउंड से बाहर। इतना तो मुझे पता है कि यार गाइस ये ग्राउंड पे नहीं आएंगे, ये ग्राउंड से बाहर की तरफ जा रहे हैं। तीनों के तीनों डिफीट हो गए। लगता है कि अभी मुझे कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा यार। सोचना तो पड़ेगा, chop सोचेगा तभी जीतेगा। और भाई साहब टीरेक्स लेकर आ गया ये। टीरेक्स के पास पावर्स तो होती हैं, लेकिन ऊपर से नीचे गिर के मेरे ख्याल से ये बेचारा भी नहीं बचेगा। टीरेक्स के पास बहुत ज्यादा पावर्स होती है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये नीचे गिर के नहीं मरेगा यार। एक मिनट भाई साहब, ये तो फाइट करने के लिए आ रहा था आगे की तरफ, लेकिन बेचारा नीचे गिर गया। और नीचे भी क्या गिरा, ये तो ग्राउंड से भी बाहर जा चुका है। तो फिर अभी आपकी बारी, आप क्या करोगे यार? मैं तो सोच के बैठा हूँ कि यहाँ पे दो ब्राचोसोरस को खड़ा करूंगा और सबसे आगे ये छोटा वाला डायनासोर खड़ा होगा, लेकिन एक नहीं ढेर सारे यूनिट्स को खड़ा करूंगा। एक मिनट, मेरे ख्याल से मेरी आर्मी काफी ज्यादा हो गई है। 16 यूनिट्स मैं यहाँ पे खड़े कर चुका हूँ और अभी मेरे यहाँ पर आ चुके हैं 20 यूनिट्स। अभी ये तो आप चीटिंग कर रहे हो यार। चीटिंग नहीं कर रहा हूँ chop, तुम लोग भी 20 यूनिट्स को खड़ा कर सकते हो। और एक मिनट देखते हैं कि ये वाला बॉक्स टूट पाता है या फिर नहीं। ये पंच तो काफी ज्यादा खतरनाक है, हम लोग की आर्मी नीचे गिरती जा रही है।
बट ये जो छोटे वाले डायनासोर्स है ना, मुझे लगता है कि ये कुछ ना कुछ करेंगे। लेकिन यार हमें ये तो इस वाले बॉक्स को नहीं तोड़ पा रहे हैं। ये वाला बॉक्स तो वैसे भी नहीं टूटेगा यार गाइस, लगता है कि हम लोग को कोई और प्लान बनाना पड़ेगा। अभी धीरे धीरे ये मुझे बहुत खतरनाक लग रहा है यार। खतरनाक तो CHOP ही है और काफी ज्यादा खतरनाक है। shinchan यहाँ पे लेकर आ गया है पांच मेका गोरो। मेका गोरो के ऊपर ये लोहे का आर्मर होता है। मेरे ख्याल से तो यार गाइस ये लोग नीचे गिर के बच जाएंगे, मगर एक तो गया बाहर और अभी भी दो अभी तक यहाँ पे जिंदा है। बट यार गाइस ये भी जा रहे हैं नीचे की तरफ और मुझे पता है कि इनमें से कोई भी नीचे गिर के बचेगा नहीं। आर्मर इनका लोहे का है लेकिन फिर भी बेचारे मर गए। अभी ये भी गया बाहर, बल्कि नहीं ये एक बेचारा इधर ही गिरा है और काफी ज्यादा बुरे तरीके से डिफीट हो गया यार गाइस। मेका गोरो है, इसको जीतना चाहिए था लेकिन बेचारा ये भी नहीं जीत पाया। तो फिर अभी बताओ कि मैं क्या करूं यार, सोचना पड़ेगा CHOP तुझे, और जो भी सोचना है तूने खुद ही सोचना है। भाई साहब ये क्या कर रहा है, रॉकेट एलिफेंट क्यों खड़ा कर रहा है? रॉकेट एलिफेंट मेरा फेवरेट है ना यार। मुझे पता है CHOP ये तेरा फेवरेट है, लेकिन इसके ऊपर तो रॉकेट्स लगे हुए हैं। दो हाथी नीचे गिर के ये एक बचा है और ये भी गया नीचे। नहीं तोड़ पाओगे भाई साहब तुम लोग इस वाले पंच को कभी भी नहीं तोड़ पाओगे। ये काफी ज्यादा खतरनाक चीज है यार गाइस, एक भी हाथी यहाँ पे बचा नहीं है। तो फिर अभी आप ही बताओ कि हम लोग क्या करें यार। मैं तो तुम लोग को नहीं बताने वाला हूँ, मेरे पास अपने प्लान है, तुम लोग अपने प्लान को यूज करो यार गाइस। मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कि एचएस को खड़ा करूँ, सीधा शील्ड उठा के मारेगा पीछे बॉक्स को और ये वाला बॉक्स टूट जाएगा। प्लान तो आपका भी बहुत ज्यादा ओपी है लेकिन काम नहीं करेगा यार। करेगा करेगा CHOP, प्लान मेरा काम करने वाला था लेकिन बीच में तूने बोल दिया। और अभी ये वाला एचएस बेचारा जा रहा है नीचे की तरफ। मुझे पता है कि नीचे गिर के ये बचेगा नहीं और गया भाई साहब। एक मिनट, ये अभी तक जिंदा है लिटरली में यार गाइस, ये एचएस अभी तक जिंदा है। ऐसे कैसे हो सकता है यार? ऐसे हो गया ना CHOP, इसका मतलब ये है कि मैं जीत गया हूँ। ऐसे कैसे आप जीत गए? यहाँ पे टोटल तीन पॉइंट्स होंगे यार। मुझे तो विश्वास नहीं आ रहा यार गाइस, एचएस इतनी ऊपर से नीचे गिरा है और ये अभी तक जिंदा है। मुझे तो लगता है कि वो एक यूनिट यही है यार। तो फिर CHOP इसका मतलब यह है कि मैं जीत गया हूँ। ऐसे कैसे आप जीत गए? टोटल तीन बारियां होंगी यार। चलो ठीक है, मुझे पता है कि तुम लोग नहीं जीत पाओगे यार गाइस। मेरा एक पॉइंट हो चुका है और काफी ज्यादा मुश्किल से हुआ है। अभी shinchan यहाँ पे हुसर्स भी खड़े कर रहा है, साथ में स्पार्टन वॉरियर्स को भी लेकर आ गया है। अभी shinchan को पता चला है ना कि मैं जीत गया हूँ, इसलिए ये मुझे कॉपी कर रहा है, लेकिन यार गाइस ये जीत नहीं पाएगा। सारी की सारी आर्मी बेचारी आगे जाने की कोशिश कर रही है लेकिन ये लोग कुछ भी नहीं कर पाएंगे। हम लोग फटाफट से जाके देखते हैं कि स्पार्टन वॉरियर जिंदा है या फिर नहीं। भाई साहब ये तो मर गए। इसका मतलब ये है कि shinchan को कोई भी पॉइंट नहीं मिलेगा। shinchan तो एक नंबर का पागल है, लेकिन मेरे आर्चर्स यहाँ पे मुझे जितवा देंगे यार। हाँ CHOP, आर्चर्स ने तीर तो मारे हैं लेकिन बेचारे खुद जा रहे हैं नीचे की तरफ और मुझे लगता है कि ये लोग नीचे गिर के मर जाएंगे। हाँ यार गाइस सारे के सारे डिफीट हो गए हैं और CHOP को भी कोई भी पॉइंट नहीं मिला। अभी वापस से आ गई है मेरी बारी और मेरे पास एक और प्लान है यार गाइस। मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे गोर हैमर्स को खड़ा करूँ। ये सब लोग काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं और अभी जा रहे हैं नीचे की तरफ, देखते हैं कि नीचे गिर के ये लोग सरवाइव कर पाते हैं या फिर नहीं। एचएलएस ने तो सरवाइव कर लिया था, अभी गोर हैमर्स भी आ रहे हैं धीरे धीरे नीचे की तरफ। मुझे लगता है कि ये भी सरवाइव करेंगे, कभी भी सरवाइव नहीं करेंगे ये गोर हैमर, नीचे गिर के मरेंगे यार। लेकिन chop मुझे लगता है कि ये लोग कुछ ना कुछ करेंगे। देख अभी तक ये सब जिंदा है। हाँ यार गाइस हेल्थ बार आप लोग देख सकते हो, अभी तक इनकी हेल्थ पूरी है, बट अभी ये लोग धीरे धीरे आ रहे हैं नीचे की तरफ। इनकी नीचे गिरने की स्पीड ज्यादा तेज नहीं है, इसका मतलब यह है कि ये लोग जीत सकते हैं। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ ये लोग कभी नहीं जीतेंगे यार। देख लेते हैं chop, अभी ये लोग नीचे जा रहे हैं ना, उसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये लोग बचते हैं या फिर नहीं। सारे के सारे गोर हैमर्स नीचे आ रहे हैं, दिखने में कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन मजा तब आएगा जब ये लोग सरवाइव करेंगे यार। गाइस बहुत स्लो नीचे आ रहे हैं। अब अगर इतनी स्पीड से ये लोग नीचे आएंगे तो फिर मुझे लगता है कि हम लोग जीतेंगे। भाई साहब एक मिनट, मर गए सारे के सारे मर गए, बट एक मिनट, ये एक अभी तक जिंदा है। ऐसे कैसे जिंदा है यार, ये तो मुझे नहीं पता chop, लेकिन मेरे तीन गोर हैमर जिंदा है यार। गाइस इसका मतलब ये कि मेरे दो पॉइंट्स हो चुके हैं। पता नहीं आपके पास इतने ज्यादा ओपी प्लान्स कैसे आ रहे हैं, ये तो मुझे भी पता नहीं चला chop, लेकिन मेरे दो पॉइंट्स हो चुके हैं और अभी जीतने के लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट चाहिए। लेकिन मुझे पता है कि आपको ये एक पॉइंट कभी नहीं मिलेगा यार, वो तो अभी हम लोग देख लेते हैं यार। गाइस दो पॉइंट्स हो गए हैं तो एक पॉइंट और भी मिल जाएगा। लेकिन यार हमें अभी तो मेरी बारी है, मैं एक काम करता हूँ कि इन वाले मंकीज को खड़ा करता हूँ। तेरी ऑप्शन भी अच्छी है shinchan, लेकिन ये वाले मंकीज बेचारे नीचे गिर के बचेंगे नहीं। जीतने को ये भी जीत सकते हैं, लेकिन मुझे मुश्किल लग रहा है भाई साहब। ये भी गए नीचे। अभी फटाफट से हम लोग को नीचे जाके चेक करना होगा। ये तो बहुत बुरे तरीके से मर गया है, ऊपर से दो और नीचे गिरे हैं और ये बेचारे भी मर गए। तो फिर आपके पास इतना ज्यादा ओपी प्लान किस तरह आ रहा है यार? एक्सपीरियंस है chop, ARBS के अंदर मेरा काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है, मुझे पता है कि कौन ऊपर से नीचे गिर के सरवाइव करेगा। तो फिर इसका मतलब ये कि अभी जब आपकी बारी आएगी तो फिर आप दोबारा जीत जाओगे यार। हाँ लगता तो मुझे ऐसे ही है, लेकिन एक मिनट भाई साहब, हाइड्रा को लेकर आ गए हो तुम लोग। ये वाला हाइड्रा मेरा यूनिट है, मुझे पता है कि ये मुझे जितवाएगा यार। देख लेते हैं अभी हम लोग को पता चलेगा कि यार गाइस ये हाइड्रा बचता है या फिर नहीं। अभी तक तो बहुत ज्यादा ओपी खेल रहा है और ये तो नीचे नहीं गिर रहा। अबे बॉक्स को नहीं तोड़ना, हाइड्रा क्या कर रहा है यार गाइस, बॉक्स को तोड़ेगा तो फिर ये डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। ठीक है तो फिर हम लोग दोबारा स्टार्ट करते हैं यार। ठीक है chop, लेकिन अपने हाइड्रा को थोड़ा सा पीछे खड़ा कर, ये बॉक्स को तोड़ने के लिए जा रहा है और अब अगर ये बॉक्स को तोड़ेगा तो फिर उसके बाद तो ये डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। पता है पता है मुझे अच्छे से पता है कि जो भी नीचे गिर के सर्वाइव करेगा वो जीतेगा यार। गया भाई साहब, हाइड्रा जा रहा है नीचे की तरफ। अभी देखना यह है कि ये नीचे गिर के सर्वाइव कर पाता है या फिर नहीं। जहां तक मेरा ख्याल है ये वाला हाइड्रा नीचे गिर के बचेगा नहीं और मर गया भाई साहब। ये हाइड्रा बेचारा मर चुका है। काफी ज्यादा हैवी यूनिट है ना यार गाइस, नीचे गिर के तो इसको मरना ही था। तो फिर आपकी यूनिट्स किस तरह बच गए थे यार? बताता हूँ chop, अभी देख मुझे एक पॉइंट चाहिए ना, जो कि मुझे अभी इस बारी के अंदर मिलने वाला है। प्लानिंग तो chop ने भी बहुत ज्यादा अच्छी की थी अपनी तरफ से, लेकिन बेचारा हार गया। अभी मुझे कुछ और सोचना होगा यार गाइस, ऐसा कौन सा यूनिट है जो कि नीचे गिर के बच जाए। प्री हिस्टोरिक मैमल्स को अभी तक हम लोगों ने ट्राई नहीं किया। एक काम करता हूँ कि अब की बारी यहाँ पे वूली मैमूथ को खड़ा करता हूँ और साथ में टेरर बर्ड भी खड़ा करता हूँ यार गाइस। मुझे लगता है कि टेरर बर्ड मुझे जितवा देगा, मगर एक मिनट, सारी की सारी आर्मी मैंने टीम वन के अंदर खड़ी कर दी है। हम लोग को हमारी आर्मी को टीम टू के अंदर खड़ा करना है। जल्दी से फ्रंट रो के अंदर टेरर बर्ड्स आएंगे और इनके पीछे मैं खड़े करता हूँ अपने वूली मैमूथ। मेरे ख्याल से तो तीन वुली महमूद यहाँ पर आ चुके हैं और इतना काफी रहेगा। जीतने के लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट चाहिए। अगर तो ये पॉइंट मुझे मिल गया ना, उसके बाद मेरा काम हो जाएगा। गया भाई साहब, वुली महमूद भी गया नीचे और टेरर बर्ड्स भी नीचे जा रहे हैं। अभी देखना यह है कि ये लोग नीचे गिर के बचते हैं या फिर नहीं। भाई साहब ये लोग नहीं बच पाए। तो फिर इसका मतलब ये कि आपको पॉइंट नहीं मिला यार। हाँ CHOP, अभी तक तो मुझे पॉइंट नहीं मिला है, एक पॉइंट चाहिए मुझे, पता नहीं क्यों यार गाइस अभी तक मिल नहीं रहा है। और ये तुम लोग क्या कर रहे हो? अरे यार हमीद, मैं यहाँ पे कमांडो खड़ा करूंगा। shinchan कमांडो गोली मार के इस वाले पंचिंग ग्लव को तोड़ देगा, उसके बाद तू डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन यार हमें तो ऐसा भी तो हो सकता है कि ये लोग नीचे जाएं। क्या घंटा नीचे जाएंगे shinchan, इन लोगों ने तो गोली मार के पंचिंग ग्लव को ही तोड़ दिया है। लेकिन नीचे ये लोग गिर रहे हैं, देखते हैं कि बचते हैं या फिर नहीं। यार गाइस ये ह्यूमंस है, ह्यूमंस कभी भी नहीं बचेंगे। तीनों के तीनों बेचारे यहाँ पे डिफीट हो गए। तो फिर इसका मतलब ये कि अभी मुझे कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा यार। सोचना तो पड़ेगा CHOP, लेकिन अब तू क्या ही सोचेगा, कोई प्लान व्लान लेकर आ, उसके बाद तू जीत सकता है। इतना तो मुझे पता है कि मॉडर्न ह्यूमंस के बस की बात नहीं है, रेप्टाइल्स को खड़ा करूंगा यार। हाँ रेप्टाइल्स वाला प्लान काफी ज्यादा अच्छा है यार गाइस, ये सांप इसने खड़ी कर दी है और मुझे पता है कि टाइटनोबोआ तो नीचे गिर के कभी भी नहीं मरने वाली। इसका मतलब ये कि मुझे भी एक पॉइंट मिलेगा। CHOP पॉइंट तुझे बाद में मिलेगा, पहले तूने अपनी आर्मी को टीम टू के अंदर खड़ा करना है। और एक मिनट भाई साहब, ये क्या कर रहा है? लगता है कि थोड़ा प्लान चौपट हो गया यार। प्लान तो CHOP वाकई में चौपट हो गया है, लेकिन अभी देखते हैं कि ये क्या करता है। यहाँ पे एनाकोंडास को लेकर आ गया है। पहले इसने प्लूसोसोरस खड़ा किया था, पता नहीं यार गाइस ये क्या कर रहा है। दोबारा टीम वन के अंदर अपनी आर्मी खड़ी कर दी है इसने। लगता है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो रही है यार। कब से CHOP तू गलतियां ही कर रहा है, देख सही जगह पे सही यूनिट को खड़ा कर, उसके बाद जीतेगा। अभी मैं टीम टू के अंदर अपनी आर्मी खड़ी करूंगा ना यार। देखते हैं कि टीम टू के अंदर CHOP की आर्मी जीत पाती है या फिर नहीं। प्लूसोसोरस खड़े किए हैं इसने और साथ में एनाकोंडा नहीं टाइटनोबोआ खड़ी कर दी है। एनाकोंडा भी खड़ी करूंगा लेकिन जगह नहीं है यार। जगह तो वाकई में CHOP तेरे पास नहीं है, लेकिन देखते हैं कि CHOP की ये वाली रेप्टाइल्स की आर्मी यहाँ पे जीत पाती है या फिर नहीं। भाई साहब टाइटनोबोआ के काम चेक करो, इनमें से तो कोई भी नीचे नहीं जा रहा है। दोबारा स्टार्ट करो यार। ठीक है अगर तू बोलता है तो मैं दोबारा स्टार्ट करता हूँ, लेकिन ये काफी छोटे हैं ना यार गाइस, मेरे ख्याल से तो ये लोग नीचे गिरेंगे नहीं। दोबारा अभी मैं लास्ट टाइम ट्राई करने वाला हूँ CHOP. ठीक है ठीक है, आप बस एक दफा और ट्राई करो यार। एक मिनट, ये मगरमच्छ गया नीचे, देखते हैं कि नीचे गिर के ये बचता है या फिर नहीं। काफी ज्यादा स्पीड से जा रहा है तो ये रेप्टाइल मुझे लगता है कि बचेगा, बट नहीं यार गाइस इतनी ऊंचाई से गिर के कौन ही बचेगा। काफी ज्यादा बुरे तरीके से ये भी डिफीट हो गया है। एक मिनट रुक जाओ, मेरा दूसरा मगरमच्छ नीचे आ रहा है यार। दूसरा मगरमच्छ भी गया काम से। तो फिर अब मैं क्या करूंगा, मेरी टाइटन बोआ नीचे आ रही है, ये मुझे पक्का जितवाएगी। हाँ टाइटन बोआ से मुझे भी उम्मीदें हैं यार गाइस, मुझे लगता है कि ये कुछ ना कुछ करेगी। ये काफी ज्यादा खतरनाक होती है, लेकिन इसका मुंह नीचे की तरफ लगा है तभी ये मर गई। मुझे लगा था कि ये जीतेगी बट नहीं यार गाइस ये भी नहीं जीत पाई। तो फिर इसका मतलब ये कि ये वाला पॉइंट किसी को भी नहीं मिलेगा यार। मिलने को तो मिल भी सकता है CHOP, यहाँ पे मेंटिस खड़ा हुआ है, मेंटिस को ट्राई नहीं किया मैंने, इसको ट्राई करता हूँ। और साथ में स्वाम बग्स तो हम लोग नहीं खड़े कर सकते हैं, ब्लेड वॉर्म भी खड़े करूंगा। उसके बाद यहाँ पर एक स्कॉर्पियन भी खड़ा करूंगा, बल्कि एक नहीं दो स्कॉर्पियन हम लोग यहाँ पे खड़े करेंगे, एक स्पाइडर खड़ा करेंगे और साथ में ग्रेट बुलडॉग आर्ट को भी हम लोग खड़ा कर ही देते हैं। अभी देखते हैं कि इनमें से कोई बचता है या फिर नहीं। आर्मी तो आपकी बहुत ज्यादा ओपी है, लेकिन मुझे पता है कि इनमें से कोई भी बचेगा नहीं यार। वो तो अभी हम लोग देख लेंगे यार। गाइस ये पंचिंग ग्लव मेरे ख्याल से नीचे फंस गया है। हाँ यार गाइस ये बेचारा नीचे फंस गया है, हम लोग को दोबारा से स्टार्ट करना होगा। ऐसे कैसे दोबारा स्टार्ट करना होगा, इसको बोलो कि ऊपर है यार। अब अगर ये ऊपर नहीं आ रहा तो फिर मैं क्या करूँ, chop हल्का सा पुश करके देखता हूँ, लेकिन पंचिंग ग्लव बहुत ज्यादा बुरे तरीके से फंसा हुआ है यार गाइस, ये ऊपर नहीं जाएगा। ठीक है तो फिर आप दोबारा ट्राई करो यार। दोबारा तो ट्राई करके देख रहा हूँ, लेकिन ये पंचिंग ग्लव पता नहीं क्या कर रहा है यार गाइस, मेंटिस इसको कंफ्यूज कर रहा है। मेरे ब्लेड वॉर्म्स जा रहे हैं नीचे की तरफ, देखते हैं कि ये सर्वाइव कर पाते हैं या फिर नहीं। काफी ज्यादा अजीब सा क्रीचर है ये, मेरे ख्याल से तो ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और एक मिनट बच गया। अबे यार गाइस ब्लेड वॉर्म मेरा जिंदा है, इसका मतलब ये कि मेरे तीन पॉइंट्स हो गए। मुझे तो लगता है कि आपने हम लोग के साथ चीटिंग की है यार। चीटिंग नहीं की है chop, ब्लेड वॉर्म्स काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं, लेकिन मेंटिस को भी नीचे फेंक के देखते हैं यार गाइस, मुझे लगता है कि ये भी सर्वाइव करेगा। ऐसे कैसे सर्वाइव करेगा, ये पक्का मरेगा यार। अब अगर chop नीचे गिर के कोई मरता है तो उसको मरने दो, क्योंकि यार गाइस ब्लेड वॉर्म ने मुझे जितवा दिया है। तो फिर यार हमें तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला CHALLENGE आप जीत गए हो। हाँ shinchan ये वाला CHALLENGE मैं जीत गया हूँ। तो यार गाइस इस वाले गेम प्ले को हम लोग करते हैं यहीं पर एंड। मैं आप लोग से मिलता हूँ एक और गेम प्ले के अंदर। Till then take care and bye bye.